ये दो टर्म्स जो हैं ये सिमिलर हैं, ये जिनको हम साई ए साई बी कह रहे थे, तो ये टू बीटा हो जाएगा और इसी तरह ये साई टू टू होगा, क्योंकि psi sorry H two two होगा। एच वन वन और एच टू टू दोनों सेम चीज़ें हैं, दोनों एनर्जीज हैं, तो उसको किसी एक के साथ रिप्लेस कर दें, लाइक जैसे अभी लिखा था कि H one one is equal to H two two, तो यहाँ से टू एक फैक्टर ये और ये जब ऐड होंगे तो टू होगा, टू यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। So H one one plus beta over one plus delta आ गया ये। और एंटाई बॉन्डिंग जो स्टेट्स हैं उसमें ई नेगेटिव है तो यहाँ माइनस साइन आ रहा है ये। अब यहाँ पे जो एच वन वन और बीटा टर्म्स हैं these are just negative numbers, और delta is much much smaller than one, तो इसका कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, आप इसको कंसिडर करें या ना करें, टनलिंग is very small, तो इसको इग्नोर कर दीजिए, या यहाँ point zero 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 one लिख के ऐड कर या सब्ट्रैक्ट करें तो उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। ओके, यहाँ मेन जो पर्पस है वो इन टर्म्स को देख के हम बता सकते हैं कि कौन सी एनर्जी ज़्यादा है और कौन सी एनर्जी कम है। ओके, तो H one one plus beta और H one one minus beta, क्योंकि एच वन वन भी नेगेटिव है, बीटा भी नेगेटिव है, तो जब ये वैल्यू यहाँ पे प्लग की जाएगी, यहाँ माइनस प्लस माइनस रहेगा और माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा। So let let's assume that कि जो एच वन वन है ये माइनस फाइव है और जो बीटा है ये भी लेट से कि माइनस फाइव ही है, for the sake of just convenience, क्योंकि नेगेटिव है तो मैं दोनों को माइनस फाइव माइनस फाइव कह रहा हूँ। Minus five into minus five minus five minus five ये माइनस टेन हो जाएगा, तो माइनस फाइव प्लस फाइव ये जीरो होगा, माइनस टेन और जीरो तो zero is greater than minus ten. Anti bonding की जो एनर्जी है वो इससे ज़्यादा है, right. That's what I showed in the previous picture, जो अभी बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग की शो की थी, उसमें ई प्लस की एनर्जी कम है और ई माइनस की एनर्जी ज़्यादा है। This was the main reason कि उनकी एनर्जीज एंटी बॉन्डिंग और बॉन्डिंग की एनर्जीज को मैंने कम या एक को कम और एक को ज़्यादा क्यों लिखा था, वो इस तरह से ओवरलैप की वजह से जस्ट एनर्जीज में रिड्यूस रिड्यूस हो रही है एनर्जी। अगर ये ओवरलैपिंग फंक्शन ज़ीरो होता, ये डेल्टा ज़ीरो होता, ये डेल्टा भी ज़ीरो हो, बीटा अगर ज़ीरो होता, जो ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स हैं, just these are eigen states, तो एच वन वन और ये चीज़ सेम रहती, that means कि कोई किसी किस्म का कोई ओवरलैप नहीं है, सो इंडिविजुअली हर एटम एग्जिस्ट करता है जिसकी एनर्जी सेम है, राइट। लेकिन क्योंकि यहाँ इंटरेक्शन है तो ये बीटा टर्म वहाँ उसकी वजह से आ रही है और एनर्जी जो है बीटा की वजह से चेंज हो रही है, एक एंटी बॉन्डिंग और दूसरा बॉन्डिंग में। The next thing is metallic bonds. अब मेटल्स, सबसे पहले कि मेटल्स पीरियोडिक टेबल को अगर आप देखें तो पीरियोडिक टेबल में ऑलमोस्ट ये जितनी भी कलर में शो की गई हैं सारी की सारी मेटल्स हैं। तो बाकी जो मेटल्स के अलावा के एलिमेंट्स हैं चाहे वो सेमीकंडक्टर्स हैं या वो फिर नोबल गैसेस हैं या फ्लोराइड्स हैं, I mean halides हैं, हाइड्रोजन के सिवा ये सब चीज़ें जो है, हाइड्रोजन भी इनमें ही है। तो ये चीज़ें आप देख रहे हैं कि मेटल नहीं है, लेकिन most of these things are just metals। तो मेटल्स की करैक्टरिस्टिक्स में जनरली जो मेटल्स हैं उनके लास्ट शेल में या तो एक इलेक्ट्रॉन होता है या टू होता है या थ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, one two or three electron in the last shell। जैसा कि सोडियम है उसमें वन इलेक्ट्रॉन लास्ट शेल में है। Okay, these are both electrical and thermal good conductors। Electrical conductivity या थर्मल कंडक्टिविटी की आप देखें, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉन करंट की वजह से जो है, thermal is just a heat conduction। तो ये दोनों बहुत अच्छे कंडक्टर्स हैं for both electrical and thermal conductivities। और more ductile than covalent bonding, covalent bonding से ज़्यादा डक्टाइल हैं। ओके, और स्ट्रक्चर अगर इनकी देखी जाए तो मोस्टली ये एफ सी सी में एच सी पी या फिर बी सी सी भी होता है। हेक्सागोनल क्यूबिक ये एच सी पी कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर है। Hexagonal cubic I think packing, yes H C P। और इसमें जो पैकिंग है वो क्लोजली पैक्ड है और इसके नियरेस्ट एटम्स हैं वो ज़्यादा होते हैं एज़ कम्पेयर टू बाकी के नियरेस्ट, क्योंकि ये फ्रीली मूव कर रहे होते हैं। तो यहाँ सॉरी यहाँ more nearest has more nearest neighbours। अब इनको अब मेटल्स की जब हम बात करते हैं तो जो लॉस्ट इलेक्ट्रॉन है these are just loosely bound to the nucleus। So loosely bound to the nucleus हैं तो फिर ये just like free electrons move कर सकते हैं। So these are just delocalized electrons। Delocalized electron means कि इनके पास इतनी ज़्यादा स्पेस है, किसी एक पॉइंट पे लोकलाइज्ड नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करते, वो फ्रीली मूव कर रहे हैं। सो, इसको हम अगर देखें तो अगर इलेक्ट्रॉन वहां से निकल गया, नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन का है तो पीछे पॉजिटिव चार्ज बच जाएगा। वो जो पॉजिटिव चार्ज है वो और नेगेटिव चार्ज आप इस तरह से कुछ देख सकते हैं कि लाइक सोडियम है, जैसे सोडियम में लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो सकता है, सोडियम प्लस आयन बन जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। तो एक ग्लू की तरह पीछे जो भी ये ब्लू कलर में शो किया गया, these are just number of electrons। So electrons का जो पूरा एक ग्लू है या इलेक्ट्रॉन का जो मेश है, शेल पूरा एक मेश है, उसमें ये पॉजिटिव आयंस एग्जिस्ट कर रहे हैं, पॉजिटिव आयन कोर्स।
ओके, कोहेसिव एनर्जीज इनकी जो है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है और smaller cohesive energy than ionic crystals. Ionic crystal के कंपैरिजन में इनकी जो एनर्जी है, कोहेसिव एनर्जी, इंटरेक्शन एनर्जी वो स्मॉल है। Larger ionic radii, larger ionic radii for sodium is like three point eight two and metal के केस में one point nine four angstrom sodium chloride. Okay, ये मेटल के केस में थ्री पॉइंट एट टू है और सोडियम क्लोराइड के केस में वन पॉइंट नाइन फोर है। सो सोडियम क्लोराइड जो है ये आयोनिक सॉलिड है, तो इसका वन पॉइंट नाइन फोर आंगस्ट्रॉम और इसका three point eight four eight two. Bonding has no directional preferences, इसमें कोई डायरेक्शनल किस्म की बॉन्डिंग नहीं है। ओके, सो अब ये कुछ इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको बताई कि ये जो मेटालिक बॉन्ड्स हैं वो कुछ इस तरह की कैरेक्टरिस्टिक्स पोजेस करते हैं। ओके, सो नेक्स्ट है कि मेटालिक बॉन्ड एग्जिस्ट ही क्यों करता है, फेवरेबल क्यों, why is this so favourable? अगर आप देखें इस श्रोडिंजर इक्वेशन को तो इसमें जो फर्स्ट टर्म है, it's first term of Hamiltonian is your kinetic energy. Just अगर फ्री पार्टिकल की बात करें तो you of x zero हो जाएगा, बाकी ये सिर्फ बच जाएगी, तो ये एक उसकी काइनेटिक एनर्जी है। अब ये क्योंकि नेगेटिव है तो जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी वो नेगेटिवली नेगेटिव काइनेटिक एनर्जी है, तो मतलब ये वाली जो टर्म है वो एज़ कम्पेयर टू जितनी ज़्यादा पहले होनी चाहिए थी वो नहीं होगी, उससे कुछ कम हो जाएगी। देखो average curvature of the wave function या wave function lowers the energy, ये यू इस एनर्जी को कम किया जाएगा। यहाँ हम ये वाली इक्वेशन ही क्यों कंसिडर कर रहे हैं? The reason is कि अभी जैसे ये पीछे शो करवाया था कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स जस्ट मैश है इलेक्ट्रॉन का और ये सोडियम जैसे पॉजिटिव चार्जेस हैं, आयंस हैं, ये फ्री पार्टिकल के तौर पे बिहेव कर रहे हैं, डीलोकलाइज्ड हैं तो फ्री पार्टिकल के तौर पे बिहेव कर रहे हैं। इस वजह से हम फ्री पार्टिकल की जो इक्वेशन है उसको यूज़ करना चाह रहे हैं, you of x वाली ये ये श्रोडिंजर इक्वेशन को यूज़ करना चाह रहे हैं। ओके, इस श्रोडिंजर वेव इक्वेशन में अब मैं आपको टर्म बता चुका हूँ कि energy is total, U is just the potential energy या फिर इंटरेक्शन एनर्जी आप कह लीजिए, ये स्मॉलर होगी और ये पोटेंशियल काइनेटिक एनर्जी लार्जर होगी। अब क्योंकि ये डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन थे तो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के मुताबिक डीलोकलाइज्ड होने का मतलब यह है कि ये डेल्टा एक्स जो है उनके लिए ज़्यादा होगा, ज़्यादा स्पेस में वो मूव कर सकते हैं। सो डेल्टा एक्स अगर ज़्यादा है तो डेल्टा पी स्मॉल होगी, so variation in P small होगी। सो वेरिएशन इन पी अगर स्मॉल है तो it means कि वो जो पार्टिकल है वो किसी एक लार्जर से रीजन में ट्रैप किए गए हैं।
तो इसके लिए हम वो वेव जो पोटेंशियल वेल है उस तरह का कोई फंक्शन लाइक कंसिडर कर सकते हैं कि ये इस तरह के किसी पोटेंशियल में एग्जिस्ट करते हैं। और इसको अगर देखें तो जो इनकी एनर्जीज हैं, ये इसको अगर क्वांटाइज किया जाए, जाहिर है ये सॉरी क्वांटाइज्ड ही है, तो इसको अगर सॉल्व किया जाए तो E n is given by n square h bar pi square two m L square, where L is the length of this well, n is a quantum number, one two three two जो भी नंबर इसमें है। तो आप यहाँ पे इनको प्लग करके हर एक की एनर्जी निकाल सकते हैं। इसी तरह जो पोटेंशियल का वेव फंक्शन है वो साइन या कोसाइन फंक्शन होगा, एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा। Sine n psi n of x is equal to a sine of n pi x over a या एल जो भी है वो वेव फंक्शन आप लिखते होते हैं पोटेंशियल के लिए, तो उसको ये फंक्शन को ड्रॉ किया गया है। सो मेटालिक बॉन्ड जो है वो फेवरेबल है कि अगर इस तरह के पोटेंशियल वेल में एग्जिस्ट करती हैं ये, तो मतलब ये हुआ कि वो जो मेटालिक बॉन्ड्स हैं उनकी एनर्जीज इस तरह की उसमें कुछ एग्जिस्ट करती होंगी। Thank you so much. और जो ये मैंने जहाँ से प्रिपेयर किया है, these are just references. Kittel का थर्ड चैप्टर है या एशक्रॉफ्ट की जो बुक है उसमें ये ट्वेंटिएथ चैप्टर में है। Okay, thank you so much.